हेलो प्रेंड्स आज हम चो को और नेक डिजाइन बनाएंगे यह हमने नेक की कुटिंग कर लिया है और फैयुदिए और फेब्रिक पर स्टीच कर लिया है । साथ इन्च हमने नेक belong इन्थफली है विर्ध और 6 इंच ये हमने फेबरिक पट्टी ली है पट्टी की चोड़ाई हमने ली है साड़े तीन इंच और आट इंच हमने ली है लेंट और हमने ये लेज ली है मोती वाली इस लेज को हम इसमें अटेच्च करेंगे यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे लेس को हम इस तरह रखेंगे अंदर की तरफ हम नहीं मोती किये हुए है ये हमारे मोती ही बहाँ दिखेंगे और लेس अंदर बंद हो जाएगी पट्टी को हम सीधा करेंगे और उपर से एक सिलाई लगाएंगे बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगाएंगे अब हम इसको फॉल्ड करेंगे और यहाँ पर लेज के उपर रखका यहाँ पर सिलाई लगाएंगे अच्छी तरह और फिनीसिंग के साथ हम इसको सेट करेंगे और सिलाई लगाएंगे सिलाई हमने लगा ली है और हम एक सिलाई उपर से लगाएंगे यहां पर हम एक पेर का कप्रा छोड़ कर सिलाई लगाएंगे इससे अच्छी सी फिनिसिंग आ जाती है यह लेश हमने तयार कर ली है यहां पर हम नेक पर तीन इच पर निसान लगाएंगे दोनों साइड सेंटर में हमने निसान लगाया हुआ है कुर्टी पर भी और गले पर भी सेंटर में हम एक रफ स्टिच लगा देंगे रफ स्टिच हमने लगा ली है यहां से हम बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगाएंगे भुकरम के साथ साथ और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट कर देंगे एक पेर का हम कपड़ा छोड़के कट करेंगे यहां पर हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे सिलाई तक नजाएं उससे पहले तक ही हमें कट लगाने हैं और इस फेबरिक को हम अंदर की तरफ फॉल्ड करेंगे अच्छे से सेट कर लेंगे फिर हम इसमें ये लेस अटेज करेंगे तीन इंच पर हमने उपर माक किया है यहां से हम तीन इंच पर हमने माक किया है यहां से हम सिलाई को खोलेंगे शिलाई को हमने खोल लिया है, जितनी हमारी पट्टी की चोड़ाई है, उतना हमने यहां से सिलाई खोली है, और पट्टी पर हम निसान लगा लेंगे. पट्टी की बेक साइड हम उपर रखेंगे और यहाँ पर हम इसको रखकर पट्टी को सिलाई लगाएंगे सिलाई लगाकर हम पट्टी को अच्छी तरह से पक्का कर लेंगे और एक्स्ट्रा फेबरी को कट करेंगे और ये हमारी पट्टी इस तरह फोल्ड होकर उपर की तरफ राइट साइड में आ जाएगी दूसरी साइड में हमें इस तरह लगानी है नेक को हमें फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर हम इस पट्टी को रखेंगे बीच में और इसको उल्टा करकर यहां पर हम सिलाई लगाएंगे, यह देखिए यह इस तरह आएगी, फिर हम नेक को फोल्ड कर देंगे, फिनिसिंग के साथ हम इसको फोल्ड करेंगे, अंदर की तरफ, और उपर से स्टीच लगाएंगे, नेक पर हम उपर से सिलाई लगाएंगे, यहां पर हम अच्छी तरह और फिनिसिंग के साथ सिलाई लगाएंगे, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए, यह देखें, यह हमारा चोकोर नेक डिजाइन रेडि हो गया है, अगर आपको हमारा यह डिजाइन पसंद आए तो हमें कॉमेंट में जरूर बताएं, आपको यह डिजाइन कैसा लगा,